वर्तमान में आत्मिक ऊर्जा के बारे में अनेक प्रकार की विविध धारणाएँ चल रही है। अनेक प्रकार की अलग अलग सी बातें अपनी अपनी बौद्धिक क्षमता के अनुसार हर मानवों में बातें होती रहती है। आत्मिक ऊर्जा एक वैश्विक ऊर्जा के स्रोत में से एक छोटा सा ऊर्जा का स्रोत जो है वो अविनाशी है, ना करता है, ना साक्षी है, ना भोगोटा है, सिर्फ दृष्टा में, दृष्टा के रूप में स्थापित है। ऐसी ऊर्जा जो सिर्फ शरीर को संचालित करने का मुख्य स्रोत है रूप में है। ऐसी एक छोटी सी ऊर्जा जो ऊर्जा के साथ आंतरिक दृष्टि और आंतरिक मन के साथ जुड़ाव है उनका। वैश्विक ऊर्जा में भी आंतरिक दृष्टि और आंतरिक मन शामिल होने से उनके अंश में भी ये दोनों चीज़ें शामिल रही है, जिसके कारण आत्मिक ऊर्जा के साथ कर्मों की गति भी कारण शरीर के माध्यम से शामिल होने से ही कर्म भोगोटा है। आंतरिक कर्म भोगोटा के लिए आंतरिक मन के साथ आत्मिक ऊर्जा वारंवार पड़ाव बदलने में भी शामिल होता है। वैश्विक ऊर्जा को ही हम मानवों कुदरती शक्ति से जानते हैं। आत्मिक ऊर्जा के कारण ही शरीर में अन्य तीन प्रकार की ऊर्जा जो उत्पन्न होती है, वो तीनों ऊर्जा को संचालित करने में मुख्य स्रोत तो आत्मिक ऊर्जा का ही काम करती है। प्राण अपान एक होने से चेतना प्रकट होती है। वही चेतना से मन का नियमन, संतुलन, संचालन विचारधारा के माध्यम से होता रहता है। खुराक में से जो खुराक के माध्यम से शरीर में जो प्रवाही रूप में ऊर्जा उत्पन्न होती है, जो प्रवाही ऊर्जा के माध्यम से मन इंद्रियों के द्वारा ये शरीर को संचालित करती रहती है, वही प्रवाही ऊर्जा में से वीर्य ऊर्जा पैदा होती है, जो वीर्य ऊर्जा के माध्यम से ही ये सृष्टि में चलायमान रखने के लिए एक नया पुतला, एक नया शरीर का बंधारण होकर इस संसारी जीवन में पैदा होकर आता रहता है। और वही वीर्य ऊर्जा के माध्यम से बाह्य मन को स्थिर करके आंतरिक मन को जागृत अवस्था में लाकर हमारी स्मृति पटल के ऊपर जूनी याददाश्त स्मरण जागृति होने से और वैश्विक ऊर्जा की अनुभूति करके ही फिर वही वैश्विक ऊर्जा में आत्मिक ऊर्जा का विलीनकरण हो जाता है।
आत्मिक ऊर्जा रेस रेस रेणु के कणों वाला एक बंधारणी समूह के रूप में है। जैसा शरीर वैसा ही उनका आकार धारणा आपो आप हो जाता है और वही रेस रेणु के रूप में विस्तार वाले बंधारणी समूह को ज्योत के रूप में जब रूपांतरित होता है, तब वही ज्योत अखंड ज्योत में विलीन हो जाती है। इसको ही लक्ष्य राशि में से छुटकारा कहते हैं, इसको ही मोक्ष की गति कहते हैं।